इस वीडियो के अंदर हम तीन intraday stocks के बारे में बात करेंगे, जिन stocks को आप अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं कल के दिन के लिए। लेकिन कल के stocks के बारे में बात करने से पहले हम यहाँ पर जान लेते हैं कि यहाँ पर हमने जो आपको प्रीवियस डे पर stocks प्रोवाइड किए थे उन stocks ने आज के डेट पर कैसा परफॉर्म किया है। सो, जो सबसे पहली कंपनी है उसका नाम हमें देखने को मिल जाता है Aptus value housing finance limited. And यहाँ पर आप इसके पंद्रह मिनट के चार्ट को देख पाएंगे। यहाँ पर हमने बात की थी कि अगर ये जो स्टॉक है वो यहाँ पर ओपन होगा इस वाले एरिया पर, यहाँ पर ओपन होने के बाद इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करें तो वहाँ पर बाइंग करेंगे एंड यहाँ पर जो इसका लोअर एरिया है वो हमारा एसएल होगा। यहाँ पर देख पाएंगे यहाँ पर ओपन हुआ, उसके बाद यहाँ पर एंट्री ट्रिगर हुई, उसके बाद थोड़ा सा नीचे एंड उसके बाद हमारा जो टारगेट हुए वो यहाँ पर हमें अच्छे होता देखने को मिल गया है। इसके बाद जो सेकंड कंपनी थी उसका नाम देखने को मिल जाता है G L S limited and यहाँ पर आप इसके चार्ट को देख पाएंगे। यहाँ पर हमने बाइंग साइड में ट्रेड को आइडेंटिफाई किया था। यहाँ पर हमने कहा था कि अगर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक हुई तो वहाँ पर हम बाइंग करेंगे, लेकिन जो स्टॉक है उसने यहाँ पर हमारे एंट्री ट्रिगर नहीं किए एंड उससे पहले जो स्टॉक है वो यहाँ पर नीचे चला गया, मतलब कि यहाँ पर हमें एंट्री देखने को नहीं मिली। इसके बाद की जो थर्ड कंपनी थी उसका नाम देखने को मिल रहा था H D F C life limited. यहाँ पर आप इसके चार्ट को देख पाएंगे। यहाँ पर हमने क्लियर बात की थी कि अगर ये जो स्टॉक है इसमें हमें गैप ओपनिंग देखने को मिली तो वहाँ पर हम इसे इग्नोर कर लेंगे। यहाँ पर आप देख पाएंगे जो स्टॉक है इसने यहाँ पर ये जो हमारी ट्रेंड लाइन है इसके ऊपर ओपनिंग दिया, मतलब कि यहाँ पर स्टॉक को हम इग्नोर कर लेना है। सो चलिए बात कर लेते कल के डेट पर हम किन stocks को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। सो जो सबसे पहली कंपनी उसका नाम देखने को मिल जाता है दलमिया भारत लिमिटेड। यहाँ पर आप इसके पंद्रह मिनट के चार्ट को देख पाएंगे। करंट प्राइस हमें देखने को मिल जाता है one thousand nine hundred forty three का। यहाँ पर आप देख पाएंगे जो स्टॉक है इसके पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम के अंदर हमें एक बहुत ही बढ़िया डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न देखने को मिल रही है। यहाँ पर आप देख पाएंगे हमें ऊपर एक रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन देखने को मिल जाती है, नीचे एक हॉरिजॉन्टल सपोर्ट यहाँ पर ट्रेंड लाइन देखने को मिल जाती है। यहाँ पर जो हमारी रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है तो यहाँ पर तीन बार टेस्ट हो चुके हैं, जैसे कि यहाँ पर फर्स्ट टाइम रिजेक्शन लिया था, उसके बाद यहाँ पर सेकंड टाइम एंड उसके बाद यहाँ पर थर्ड टाइम रिजेक्शन लिया है। हॉरिजॉन्टल सपोर्ट ट्रेंड लाइन के बारे में बात करें तब यहाँ पर देख पाएंगे फर्स्ट टाइम यहाँ पर सपोर्ट लिया, सेकंड टाइम इसके नियर ही सपोर्ट लिया एंड थर्ड टाइम ये जो एरिया है इसी के नियर हम इसका प्राइस कंसोल करता हुआ देखने को मिल जाता है। कल के डेट पर अगर यहाँ पर ओपन होगा इसके बीच में एंड उसके बाद हमारे जो हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस सपोर्ट एरिया इसे ब्रेक करें तो वहाँ पर हम सेलिंग करेंगे एंड हमारा जो एस एल होगा वो इसके ऊपर लगा लेंगे। अगर ये जो स्टॉक है इसके अंदर हमें गैप ओपनिंग यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिल जाएगी तब यहाँ पर हम इसे इग्नोर कर लेंगे।
लेवल्स के बारे में बात करेंगे तब यहाँ पर आप नोटिस कर पाएंगे सेलिंग हमें करनी है one thousand nine hundred thirty three point ninety के नीचे, एसएल देखने को मिलना चाहिए one thousand nine hundred fifty one point ten के ऊपर एंड टारगेट देखने को मिलने चाहिए one thousand nine hundred fifteen and one thousand nine hundred के। इसके बाद जो सेकंड कंपनी उसका नाम देखने को मिल जाता है ए टी जी लिमिटेड, यानी इसका जो फुल फॉर्म है वो हमें देखने को मिल रहा है अदानी टोटल गैस लिमिटेड। यहाँ पर आप इसके पंद्रह मिनट के चार्ट को देख पाएंगे। ये जो स्टॉक है इसके अंदर भी हमें डिसेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न देखने को मिल जाती है। करंट प्राइस हमें देखने को मिल जाता है नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन का। यहाँ पर आप देख पाएंगे एक हॉरिजॉन्टल सपोर्ट एरिया है जो कि यहाँ पर मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है। यहाँ पर फर्स्ट टाइम टेस्ट हुआ था, यहाँ पर सेकंड टाइम टेस्ट हुआ एंड थर्ड टाइम स्टॉक है वो इसी के नियर हम ट्रेड करता देखने को मिल जाता है। ऊपर आप देख पाएंगे हमें यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन बनती हुई देखने को मिल जाती है जो कि यहाँ पर मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुके हैं, जैसे कि यहाँ पर टेस्ट किया है, यहाँ पर सेकंड टाइम, यहाँ पर थर्ड टाइम, उसके बाद यहाँ फोर्थ टाइम एंड यहाँ फिफ्थ टाइम ये जो रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन है इसका यहाँ पर टेस्ट किया है। ये जो स्टॉक है इसके अंदर भी हम सेल साइड में ट्रेड को आइडेंटिफाई करेंगे, मतलब ये जो स्टॉक है कल की डेट पर अगर यहाँ पर ओपन होगा इसके बीच में एंड उसके बाद इस हॉरिजॉन्टल सपोर्ट एरिया को ब्रेक करेगा तो वहाँ पर हम सेलिंग करेंगे एंड हमारा जो एसएल होगा वो इसके ऊपर लगा लेंगे। अगर ये जो स्टॉक है इसके अंदर गैप अप ओपनिंग या फिर गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिल जाए तब यहाँ पर हम इसे इग्नोर कर लेंगे। लेवल्स के बारे में बात करें तब यहाँ पर आप नोट कर सकते हैं सेलिंग करनी है nine hundred ninety seven point ninety के नीचे, एसएल होना चाहिए वन थाउजेंड थ्री पॉइंट सिक्सटी के ऊपर एंड टारगेट देखने को मिलने चाहिए नाइन हंड्रेड नाइन्टी एंड नाइन हंड्रेड एटी के। इसके बाद की जो लास्ट कंपनी है उसका नाम देखने को मिल जाता है पहल लिमिटेड। यहाँ पर आप इसके पंद्रह मिनट के चार्ट को देख पाएंगे। करंट प्राइस के बारे में बात करें तब इसका करंट प्राइस देखने को मिल जाता है टू हंड्रेड फिफ्टी फोर पर नाइन। यहाँ पर आप देख पाएंगे स्टॉक है इसके अंदर भी हमें एक बहुत ही बढ़िया चार्ट पैटर्न देखने को मिल जाती है। सो यहाँ पर आप नोटिस कर पाएंगे यहाँ पर जो स्टॉक है उसमें हमें यहाँ पर एक डाउन ट्रेंड देखने को मिल जाता है, जैसे कि आप देख पाएंगे यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया है, यहाँ पर रिजेक्शन लिया एंड उसके बाद यहाँ देखिए ट्रेंड लाइन है इसका यहाँ पर रेजिस्टेंस देखने को मिल जाएगा अगर स्टॉक के ऊपर जाएगा तब। इसके अलावा यहाँ पर आप देख पाएंगे हमें यहाँ पर एक स्मॉल रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन भी देखने को मिल जाती है, मतलब कि यहाँ पर देख पाएंगे ये हमारा ट्रेंड लाइन जो कि यहाँ पर तीन बार टेस्ट हो चुके हैं, जैसे कि first time, second time and third time इसे टेस्ट किया, मतलब कि जो स्टॉक है वो ऊपर जाएगा तब इसका भी रिजेक्शन लेगा एंड इसका भी रिजेक्शन लेने वाला है। ये जो स्टॉक है इसके अंदर हम सेलिंग साइड में ट्रेड को आइडेंटिफाई करेंगे, क्योंकि यहाँ पर देख पाएंगे ये जो हमें हॉरिजॉन्टल सपोर्ट एरिया देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है, जैसे यहाँ पर टेस्ट हुआ, यहाँ पर टेस्ट हुआ, यहाँ पर टेस्ट हुआ एंड उसके बाद इसने एक ब्रेक किया है। यहाँ पर हम सेलिंग साइड में ट्रेड को आइडेंटिफाई करेंगे, मतलब कि अगर ये स्टॉक है वो यहाँ से यहाँ के बीच में ओपन होगा, उसके बाद इस एरिया को ब्रेक करे तो वहाँ पर हम सेलिंग करेंगे एंड हमारा जो एसएल होगा वो इसके ऊपर लगा लेंगे। टारगेट हमें यहाँ पर नीचे देखने को मिलनी चाहिए ये वाला एरिया एंड सेकंड टारगेट होना चाहिए ये वाला एरिया। यहाँ पर आप लेवल्स को नोट कर सकते हैं। सेलिंग हमें करनी है 253.45 के नीचे, एसएल होना चाहिए 256.70 के ऊपर एंड टारगेट देखने को मिलना चाहिए 245 एंड 240 के। सो चलेगा इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं एंड अगर आप हमारे चैनल पर नहीं है तब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।